मेरा पति एक विधवा बहन को लेकर आया और कहने लगा कि ये मेरी बहन है, अगर तुम्हारी इजाज़त हो तो इसे अपने घर के क्वार्टर में रख लेते हैं, लेकिन मेरी बहन का मेरे सिवा इस दुनिया में कोई सहारा नहीं है, इसलिए मैं उसे अकेला नहीं छोड़ सकता। पहले ही उसको वक्त ने बहुत तकलीफ़ दिया है और जवानी में ही अपने पति की जुदाई का अकेलापन झेलने पर मजबूर है। मैं इसे खुद से दूर नहीं कर सकता। विशाल यानी कि अपने पति के आंखों में नमी देखकर मैं तड़प उठी। मैंने नाराज़गी जाहिर करते हुए कहा कि विशाल, आप यह कैसी बातें कर रहे हैं, आपकी बहन मेरी भी तो कुछ लगती है, और भला मैं अपनी ननद का कमरा क्वार्टर में क्यों दूं? हमारा इतना बड़ा घर है, बहुत सारे कमरे खाली हैं, आप जो चाहो अपनी बहन को कमरा दे सकते हो। मेरी बात सुनकर विशाल का चेहरा खिल उठा। वो मेरा हाथ पकड़कर कहने लगा कि प्रज्ञा, मैं तुम्हारा एहसानमंद रहूँगा। मैंने उससे कहा कि अगर आपने एक बार भी ऐसी बात कही तो मैं तुमसे नाराज़ हो जाऊंगी। मैंने आगे बैठकर अपनी ननद को गले से लगा लिया और अपने पति से कहा कि आप अपनी बहन को अपने कमरे में ले जाएं, मैं तुम लोगों के लिए खाना लगाती हूँ। मेरे पति ने अपनी बहन को मेरे बराबर वाले कमरे में जगह दे दी। अब मैंने सबके लिए खाना लगा दिया। थोड़ी ही देर में विशाल और अंजू दोनों खाना खाने के लिए चले आए। मैं विशाल की बहन के बारे में कुछ नहीं जानती थी और ना ही शादी से लेकर अब तक विशाल ने अपनी बहन के बारे में बताया था। विशाल की बहन बहुत मासूम व खूबसूरत थी। वो सिर झुकाए बैठी खाना खा रही थी और मैं अंदर ही अंदर सोच रही थी कि किस्मत ने बेचारी पर कैसा सितम ढाया है, भरी जवानी में ही विधवा हो गई है और कोई सहारा भी नहीं बचा। थोड़ी देर के बाद जब विशाल मेरे कमरे में आए तो मैंने विशाल से पूछा कि आपने आज तक अपनी बहन के बारे में क्यों नहीं बताया? आपकी बहन तो बहुत प्यारी है, अगर आप मुझे पहले ही इसके बारे में बताते तो हम खुद अपनी ननद को ससुराल से घर ले आते। तो विशाल कहने लगा कि अंजू ने अपनी पसंद से शादी की थी और पापा मम्मी के मृत्यु से पहले ही अंजू से सारे रिश्ते ख़त्म कर लिए थे। कुछ दिन पहले ही मुझे पता चला कि अंजू विधवा हो गई है। ये खबर से मुझसे रहा नहीं गया तो मैं उससे मिलने के लिए चला गया और उसके ससुराल वालों के व्यवहार से मैंने यही फैसला लिया कि अब मैं अंजू को अपने साथ ले जाऊंगा।